राइवलरी फर्म को ज्वाइन करने के बाद मनोज और मनीषा को ये लगता है कि ये जो जॉब मिली है मनोज को, वो उनके काबिलियत के दम पर मिली है और इसी के लिए उन्होंने 30 लाख का वो हार खरीदा था, आपको याद होगा कुछ दिन पहले से। और मनोज को ऐसा लगता है कि ये जो जॉब मिला उन्हें उनके काबिलियत के दम पर निकला। लेकिन बीते कुछ दिनों से मनोज ने जिस तरीके से रिएक्ट किया या मनोज की जो हालत दिख रही है उन्हीं के बेटों के सामने, वो जो डेली रेस्टोरेंट में दारू पी रहे हैं, डेली शराब पी रहे हैं और भाई कहीं जा रहे नहीं है या ड्यूटी वगैरह जो भी फर्म है वहां पे नहीं जा रही, ये बात ना मनीषा को नहीं पता और ये बात खुद उनके बेटे ने देख लिया है। लेकिन अब इनको 30 लाख रुपए एडवांस में दिए और यदि ये जॉब नहीं करेंगे, यदि इन्हें निकाल दिया तो वापस 30 लाख रुपए देने भी है। यानी कुल मिलाकर कावेरी पोदार या पोदार फर्म के खिलाफ जाने का ये जो फैसला, ये बहुत ही बड़ा गलत फैसला और जल्द ही इस फैसले के कारण होने वाला है सबसे बड़ा भांडाफोड़। और इसी के लिए ये जो भांडाफोड़ है ना, इससे कहानी में बहुत कुछ बदलाव आएंगे। और फिलहाल दोस्तों ये जो भांडाफोड़ होगा इससे अरमान अभीरा की जिंदगी पर एक बहुत बड़ा प्रभाव भी पड़ेगा। अब ये कैसे पड़ेगा ये जानते हैं दोस्तों आज के इस खास अपडेट में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel Times of Media में, जहां पर मैं आपका अपना होस्ट वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai जुड़े एक और बड़ा अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हो। जैसा कि दोस्तों दिवाली का मौसम चल रहा है तो बम पटाखों की आवाज पीछे से आगे से आती रहेगी, इसे आप नजरअंदाज करिएगा। और वैसे आप सभी को हैप्पी दिवाली। दोस्तों मनोज और मनीषा की भी दिवाली दिवालिया के रूप में तब्दील हो चुकी है, क्योंकि भाई इनको 30 लाख रुपए मिले थे तो भाई मनीषा को लग रहा था कि मनोज बहुत काबिल वकील है। देखो काबिल वकील है, लेकिन किसी के साथ गद्दारी करके यदि कोई अचानक से आपको बहुत बड़ी रकम दे रहा है ना, तो उसके पीछे काबिलियत नहीं देखी जाती है, उसके पीछे कुछ और वजह देखी जाती है। ये कि पहले तो मनोज जाकर ये बताए कि पोदार फर्म में केसेस जो आ रहे हैं उनमें वो क्या सबूत है, क्या लूप होल्स है जिनके बेस पर राइवलरी फर्म पोदार फर्म को टक्कर दे सके, अभीरा को एक्सपोज कर सके। ये सारी चीजों के लिए मनोज को वहां पे दखल या यूं कहें कि भाई जॉब मिली थी, जैसा ही मिला था, जो भी मौका मिला था। लेकिन वापस जब जॉब मिलने के बाद मनोज 30 लाख रुपए नहीं दे पाएगा, या यूं कहें कि उसे निकाल दिया गया क्योंकि उसका काम हो गया और अब 30 लाख रुपए इन्हें लौटाने भी है, जिसके टेंशन में बेचारा डेली शराब पी रहा है। और मनीषा को लग रहा है कि मेरे हस्बैंड जा रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, ये वो वगैरह, क्योंकि भाई अब जब चारू को लड़के वाले देखने आते तो भी वहां पे भाई आ, मनोज रुकते नहीं है, बल्कि हाँ उसे ड्यूटी जाना है भाई, उसे अपना काम करना है, मनीषा बढ़ चढ़ के बता रही है। लेकिन ये मनोज काम पे जाता नहीं है, रेस्टोरेंट में बैठकर शराब पी रहा है। ये बात कौन बताएगा, ये बहुत बड़ी बात है। और इसी के लिए मनोज को और मनीषा का ये जो 30 लाख का भांडा फोड़ना, ये खुद अरमान अभीरा करेंगे जब हमारे मनीषा का बेटा खुद जाकर बताएगा उन्हें और ये बातें अभीरा अरमान सुन लेंगे, तो ये दोनों मिलकर कुल मिलाकर कुछ ऐसा करेंगे कि ना कावेरी पोदार के सामने मनोज का भांडा फोड़ जाएगा और मनोज भी ना अभीरा से माफी मांगेगा, क्योंकि अचानक से गुस्से में लिया वो फैसला और अभीरा को वो केबिन मिल रहा था, ये बात अभीरा को पता नहीं थी। लेकिन अब अभीरा की प्रेगनेंसी के कारण वापस अभीरा जब बोलेगी कि मैं अपना ये फर्म छोड़ रही हूँ, कुछ दिनों के लिए मैं नहीं जाऊंगी, तो आप मनोज जी आप जाइए वहां पे, चाचा जी जाइए और जाके अपना काम करिए, आपको वो केबिन मिल रहा है। तो ये बातें कहीं ना कहीं मनोज और मनीषा को हिट कर जाएंगी और इससे अभीरा और अरमान की जिंदगी पर यह प्रभाव पड़ेगा कि फिलहाल उनका समीकरण ठीक होगा। फिलहाल अभीरा की प्रेगनेंसी अभीरा काम नहीं करेगी, लेकिन मनोज और मनीषा की गलतफहमी दूर होगी और तब विद्या को यह अकल ठिकाने लगेगी कि मनोज और मनीषा सिर्फ और सिर्फ गलत नहीं बल्कि अभीरा के कारण उन्हें जो गलतफहमी थी वो भी गलत है और मनीषा कुछ दिनों से जो विद्या के साथ भी निभा रही थी वो भी विद्या को बैकफायर कर जाएगी। यानी कुल मिलाकर दोस्तों अभीरा के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ऐसे में आने वाली इस खुशखबरी को और इनके तीस लाख की बड़ी गद्दारी के भांडाफोड़ को देखने के लिए आपके ज्यादा एक्साइटेड है कमेंट के जरिए मुझे जरूर बताएगा। दोस्तों ये थी आज आपके पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai जुड़ी एक और बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। बेशक ही दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों आपका अपने YouTube channel Times Of Media को, ताकि आप अपने पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai से जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सके। मैं आपका अपना होस्ट वेणु कुमार, जल्दी आपके अपने पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर जल्दी दोस्तों आप सभी के सामने होऊंगा हाजिर। तब तक दोस्तों आप सभी को टाटा, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।